गुर्मोनी फिफ्ट किलास आयम सशिश वाहन फ्रॉंप हैपी कैमरी स्पूल बचे हमने ये नाइन चैप्टर दीड किया था चतू चर्वहा आज बचे हम इसकी एक्सिसाइज करेंगे पेज नुपर है 60 Q2 सही उत्तर पर सही टिक का निसान लगाओ इस कहानी का उचित सिर्षक चुलिए मनवा और उसकी भेडे या फर की टोपी या मनवा की चतूराई तो बचे इसका आंसर होगा मनवा की चतूराई गुर्षवार का घोड़ा क्या देखकर डर गया चड़ी देखकर फर की टोपी देखकर या मनवा को देखकर तो बच्चे इसका गोड़ा फर की टोपी देखकर दर गया था पर बच्चे उची सिर्सक ये क्यों होएगा क्योंकि मनवा की चतुराई भाधी देखी गई है थर्ड़न आते हैं मन्वा छड़े पर टेक लगा कर खड़ा क्या सोच रहा था तो बच्चे वो क्या तो भीड़ों के विश्य में पहळी के जवाब केender करें बच्छे में हैं गुड़ सवार को कैसा उत्तर पाकर परसंता हुई सेजी, गलर या चला की भरा तो बच्चे गुड़ सवार को चला की भरा उत्तर पाकर परसंता हुई नेक्स्ट है गुड़ सवार ने मनमा के जवाब से संतुष्ट होकर उसे क्या दिया पैसा, सुलीलीबासुरी या घोड़ा तो गुर्षावार ने वच्छे सुलीलीबासुरी दिनी मनुआपो एक बाभा फिर देखो, सबसे पहले में आएगा वच्छे, इसका शिर्षक हमने यह चुना है मनुवा की चतुराई क्योंकि इसमें मनुवा के बारे में उसकी समझदारी उसकी गुद्धी मता और उसकी चतुराई ली देखी गई गया तो आंसर ये है सेकिंड में हैं फर की टोपी देखकर थर्ड में हैं पहली के जवाब के विश्य में 4 में हैं चलाकी भरा और 5 में हैं सुरीली वासुरी अब चलते हैं बचे होग फिलप्स पर सही सबसे दिकिस्तान भरो option दिये हुए हैं चतुर, सुन्दर, तेज, अच्छी और सुरीली मैंने यहाँ पर लिखा भी हुआ है पेहली बहु डैस थी, तो कैसी थी पेहली? अच्छी, यहाँ पर आदाएगा अच्छी नमबर भी डाल लेना है वन, और बच्चे यहाँ पर लिखना भी है आपको second है, गोडा डैस था, तो कैसा था? तेज, यहाँ पर आप तेज इको मनबर भी डैस लड़का था, तो कैसा था? चतुर, चतुर लड़का था गुड सवार ने एक डैस बासुरी निकाली तो कैसी बासुरी निकाली थी? सुरीली और किसको दी दी? मनबर को दी दी गुर सवान ने मनवा से कहा तुम डैस जवाब देते हो इसमें आएगा बच्छे सुन्दर तो मनवा जो था वो समझदार था बुद्धी मान भी था और चतुर भी था तो वो कैसे जवाब देते थे गुर सवान को कैसे जवाब लगे सुन्दर जवाब देए अब पेज नमबर 61 पर आजेए और कोशन है सही कथन पर सही तथा गलत कथन पर गलत रोंग का निशान लगाओ मनवन ने अपनी कमी जमीन पर फैंग दी नहीं पच्चे उसने चड़ी और फर्की टोपी फैंगी थी बच्चे कमीज नी फैंगी थी तो इसमें रोंग आएगा गुड सवार ने पहली का जवाब दे दिया नहीं तो रोंग आंसर लिखेंगे हम यहापर मनवा पहली भूजने पर बहुत खुस हुआ तो बच्चे राइट आंसर आएगा खुस हुआ था गुड सवार ने मनवा को बहुत सारा धन दिया रोंग आंसर ठीक है पहले में है रोंग सैकंड में रोंग थार्ड में राइट है फॉर में रोंग अब बच्चे वाक्य बनाने हैं आप छोटी क्लास से वाक्य बनाते आ रहे हो तो बच्चे ये वाला कोश्चन आप खुद करोगे अपनी बुख में ठीक है आपने आज लाइप क्लास में भी बहुत सारे वाक्य बताएते बहुत अच्छे वाक्य बताएते तो अपने ही वाक्य यहां पर लिखो गया चुपचापका, मैदान, पिहेली, बुद्धी मता और मधू आगे आता है एक वच्चन से बहु वच्चन बनाओ बच्चे एक वच्चन एक चीज होती है बहु वच्चन बहुत सारे जैसे आप जाते हैं हिंदी में दो वच्चन होते हैं एक वच्चन और बहु वच्चन और आप संस्के वच्चन बच्चन तीन होते हैं एक वच्चन, द्री वच्चन और बहु वच्चन तो यहां पर हिंदी में एक वच्चन को बहु वच्चन में करना है जैसे question वह इंखावा है, तो छड़ी का कैसे हो जाएगा, छड़ियां, तोपी का तोपियां, बस मात्राओं का ध्यान रखना है, जब हम भोगचने बना रहे हैं, पैपी छोटी की मात्रा आ जाएगी, इसी तरह है छड़ी, डैपी छोटी की मात्रा, आगे है गोडा, तो गो गोडे, यानि कि बहुत सारे गोडे, भेड का भेडे, ये भी आपको अपनी भूप में करना है, आगे आता है या भाव वाच्चा संक्या से विशेशन बनाओ, जैसे कि बिनर मनता का, क्या हो जाएगा, बिनर, पर्शंता का कर्शन, अमीनी का, अमीन, गरीबी का, गरीब, गुड़ापा का, गुड़ा, ठीक है, ये बच्चे आपने करेभी हुए है, मैं आपके पास वीडियो भी सेंट कर दोगी, और बच्चे ये वीडियो भी आप देखना है, और वीडियो पने से अपनी मुझ में कर दोगीना, एक बच्चे फिर बता रहेती हूँ, विनर मता का बिनर, परसंता का परसंद, अमिरी का अमीर, गरीवी का गरीब, बुडापा का भूड़ा, अब बच्छे विलोंग सब्द हैं, विलोंग सब्द आपको आते ही हैं, है ना, जमीन का हम आकास या आस्मान भी लिख सकते हैं, जैसे बच्छे एक वर्ड के कई मीनिम निकल जा या गरन भी हो जाता है, या आस्मान भी कह सकते हैं, जवानी का उल्टा, जैसे जवानी का बूड़ा, अमेर का गरीब, सुखा, दुख, बच्छे ये आपको अपनी बुख में ही करता है, और बच्छे जो कोशन आंसर मैं आपके पास भेज़ूंगी प्रेडियाप के दु तो वो आपको अपनी नोट बुख में करना है, कई बच्छों का काम नहीं हो रहा है, कोशन आंसर नहीं हो रहा है, और एक्सरसाइज भी नहीं है, तो बच्छे इस चाप्टर की एक्सरसाइज को भी कंप्लीट कर लेना, और कोशन आंसर अपनी नोट बुख में कर लेना, बच्छे अपनी नॉट्बॉक्स को लिए जो चैकिंग के लिए थाइक यू